Hello everyone, welcome to Global Online. Myself Priyanka, आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के हमारे सेशन में। आज का हमारा सेशन, इसमें हम आंग्लो मराठा युद्ध, टोटल तीन आंग्लो मराठा युद्ध हुए हैं, इन तीनों को डिटेल से आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ NTA UGC NET paper two history के लिए कंप्लीट रिवीजन क्रैश कोर्स जो है जून 2023 एग्ज़ाम के लिए ग्लोबल ऑनलाइन पर लॉन्च हो चुका है। यह जो कंप्लीट रिवीजन क्रैश कोर्स है, इसमें आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। टोटल 10 यूनिट इसमें कवर की जाएंगी। साथ ही साथ 20 से अधिक मॉक टेस्ट आपके प्रैक्टिस के लिए रहेगी। फुल सिलेबस नोट्स है, यह जो नोट्स है पीडीएफ फॉर्मेट में आपके लिए अवेलेबल है, जिससे कि आप इसको इजीली डाउनलोड कर अपने मोबाइल या लैपटॉप में इसको पढ़ सकते हो। आ, साथ ही साथ 2000 प्लस एमसीक्यूज़ की क्वेश्चन बैंक रहेगी। Paper one free of cost है पेपर टू के साथ। इट मीन्स पेपर वन एवं पेपर टू दोनों ही पेपर जो है डिटेल से इसमें कवर कराए जाएंगे। यह जो कंप्लीट रिवीजन क्रैश कोर्स है, इसकी फ़ीस मात्र दस हज़ार है, लेकिन इस पर आपको सिक्सटी परसेंट ऑफ मिलेगा और मात्र तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये जो रिवीजन क्रैश कोर्स है, जो स्पेशली जो जून 2023 के लिए लॉन्च किया गया है, वो आपके लिए अवेलेबल है। इसके लिए आप इस ऑफिशियल्स नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। साथ ही साथ फ्री डेमो वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए आज ही Global Online app download कर लीजिए। स्टोर नामक ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ सर्च कर लेना है पेपर टू हिस्ट्री। इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, ठीक है। यहाँ से जो है आप फ्री डेमो लेक्चर्स देख सकते हैं। साथ ही साथ आज का जो हमारा सेशन में है उसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं तीन अंग्रेज मराठा संबंध किस प्रकार से था, कौन से ऐसे कारण थे, कौन से ऐसे रीजंस थे जिस कारण से जो आ, युद्ध हुआ, ठीक है, और साथ ही साथ कौन कौन से ऐसे ट्रेडी हुई है, वो सभी हमें आज के सेशन में डिस्कस करना है। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हेड क्वार्टर्स थे मराठा के, ठीक है, मराठों के हेडक्वार्टर्स थे, जिनमें हम देखते हैं कि बड़ौदा के गायकवाड़ है, कहाँ है, बड़ौदा के गायकवाड़, ठीक है, बड़ौदा ये पहला हेडक्वार्टर हो गया। अब बाद में हम देखते हैं सिंधिया, ठीक है, जिनका क्षेत्र क्या था, ग्वालियर था, ग्वालियर, ओके। और उसके बाद हम देखते हैं कि होलकर, ठीक है, होलकर के होलकर जो है इंदौर के थे, ओके, और भोसला नागपुर के, ठीक है, भोसला नागपुर के। तो इस प्रकार से, और पूना सबसे मेन था, ठीक है, ये जो पूना है वो सबसे मेन है, ये किसका हेडक्वार्टर है, पेशवाओं का, ठीक है। तो ये जो पेशवा है इन्होंने अपना क्षेत्र जो है इनके अंदर में बांट दिया था, तो इसलिए हम देखते हैं कि गायकवाड़ बड़ौदा, ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर और नागपुर के भोसला, ठीक है। तो इस प्रकार से इनके क्षेत्र जो है बांट दिए गए थे।
तो लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था किस किस प्रकार से जो है बाजीराव द्वितीय इनके पुत्र थे रघुनाथ राव, ठीक है। और रघुनाथ राव जो है खुद पेशवा बनना चाहते थे, ठीक है। ये खुद पेशवा बनना चाहते थे, इसलिए राघोबा जो है उन्होंने क्या कर ली, एक संधि कर ली, ठीक है, ओके। तो ये जो संधि उन्होंने की थी उसको हम कहते हैं सूरत की संधि कर ली थी। कब की थी? सेवनटीन सूरत की संधि, ट्रेटी ऑफ सूरत। कब हुआ था ये? सात मार्च 1775 को जो है सूरत की संधि हुई थी। अब सूरत के संधि से क्या आ, मतलब डिसाइड किया गया था, तो ये जो सूरत की संधि है बॉम्बे परिषद के गवर्नर के साथ की गई थी, ठीक है। और अंग्रेज जो है रघुनाथ राव को 2500 सैनिक देंगे, ठीक है, जिससे वो क्या कर सकते हैं, पेशवाओं पर आक्रमण करेंगे और पेशवा पद को प्राप्त करेंगे। इसके बदले में माने ये जो उन्होंने सेना दी है उसके बदले में जो है रघुनाथ राव जो है सालसेट और बेसिन का क्षेत्र दे दिया। और सालसेट और बेसिन तक ही ये रुके थे क्या? तो बिल्कुल नहीं। इसके अलावा सूरत और भड्डोज का जो क्षेत्र है इसका जो भी कुछ रेवेन्यू आएगा वो आपस में बांट लिया जाएगा, माने कि उसको ये कर दिया जाए, बट बांटने की भी बात की गई। तो इसी कारणवश हम देखते हैं कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो है स्टार्ट होता है। कब स्टार्ट होगा? सेवन सेवनटीन सेवेंटी फाइव से लेके एटी टू तक, ठीक है। ये जो युद्ध का कारण था रघुनाथ राव की संधि थी, ठीक है। तो देखिए कंपनी के डायरेक्टरों ने तो ये संधि को मान लिया गया और साथ ही साथ सेना भी इसको दे दी गई थी, ठीक है। तो इसी से ही हम देखते हैं कि आगे जो है पुरंदर की संधि होती है। तो पुरंदर की संधि कब होती है? तो पुरंदर की संधि जो है 1776 में पुरंदर की संधि होती है। लेकिन यह जब संधि होती है तब मराठों के ध्यान में आ जाता है कि यह तो आपस का, यह मराठा जो है इनके आपस का यह क्या था, संघर्ष था, गृह संघर्ष था एक प्रकार से, ठीक है। लेकिन इसमें हम देखते हैं कि अंग्रेज आ जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप 1777 में नाना फडणवीस जो है वो क्या करते हैं, फ्रांसीसियों से हाथ मिला ले देते हैं। और फ्रांसीसी से जब वो हाथ मिलाते हैं तो इसका अर्थ ये होता है कि उन्होंने दस, फ्रांसीसियों ने कहा कि हम आपके दस हज़ार सैन्य जो रहेंगे उसको प्रशिक्षण देंगे, ठीक है। और साथ ही साथ नाना फडणवीस ने एक फोर्ट जो वेस्ट का एक फोर्ट है वो भी घा फोर्ट, ठीक है, पत्तन जो है वो दे दिया फ्रांसीसियों को। तो ये क्या होता है, एक प्रकार से पुरंदर की संधि से एक प्रकार से ये क्या हो जाता है, उल्लंघन होता है, ठीक है। साथ ही हम देखते हैं पश्चिमी घाट पे स्थित तालगांव का युद्ध होता है। क्या होता है? ताल गांव का युद्ध। तो महादजी सिंधिया जो होते हैं उनके नेतृत्व में तालगांव का युद्ध होता है। कब होता है? 17 जनवरी 1779 में ये तालघाट के युद्ध होता है और इसमें बम्बई सरकार और जो पूना दरबार होता है इन दोनों के मध्य इस युद्ध के बाद एक समझौता होता है जिसको हम कहते हैं बड़गांव की संधि। ठीक है, तालगांव का युद्ध होता है जनवरी 1779 में। किसकी किसके मध्य? मुंबई प्रेसिडेंसी, ठीक है, और साथ ही साथ हम देखते हैं कि आ, मराठाओं के बीच में, ठीक है, इसके परिणाम स्वरूप वडगांव का समझौता होता है 1779। ठीक है, तो 1779 में देखिए एक बात इस टाइम पे हम देखते हैं कि वॉरेन हेस्टिंग्स जो है वो क्या होते हैं, गवर्नर होते हैं। ठीक है, तो ये तो पहली बात। और वॉरेन हेस्टिंग्स जो है बड़गांव की संधि को मानने से इनकार कर देते हैं, क्योंकि इस संधि के अंतर्गत हम देखते हैं कि सभी जो प्रदेश है विजित प्रदेश फॉर 1773 में जितने भी प्रदेश मराठों के अंदर थे वो सभी मराठों को दे दिया गया। ठीक है, और राघोबा का पक्ष लेना भी इनको बंद कर देना पड़ा। साथ ही साथ हम देखते हैं कि यह संधि एक प्रकार से जो है ये जो वॉरेन हेस्टिंग्स है या अंग्रेज है इनके लिए मतलब उतनी मुनाफाशीर नहीं थी। That's why क्या होता है, बड़गांव की संधि वॉरेन हेस्टिंग्स मानने से इनकार कर देता है और युद्ध शुरू रखने का ही वह आश्वासन देते हैं। इसके परिणाम स्वरूप हम देखते हैं कि वॉरेन हेस्टिंग्स आक्रमण कर देता है। ओके, आक्रमण के परिणाम स्वरूप एक और संधि होती है, अहमदाबाद पर आक्रमण कर देते हैं। उसके बाद हम देखते हैं लास्ट कि महादजी सिंधिया जो होते हैं वो मध्यस्थता करते हैं और इनकी मध्यस्थता के कारण सालबाई की संधि होती है। तो पूछा जाता है सालबाई की संधि, देखिए सालबाई की संधि जो है यह सभी हेडक्वार्टर से एक साथ मिलके की गई थी, अलग-अलग नहीं। लेकिन द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध में हम देखते हैं कि सभी से अलग-अलग संधियां कर ली जाती है। तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की जो लास्ट होता है, अंत होता है, वो कौन सी ट्रेडी से होती है? तो सालबाई की संधि जो 1782 में हुई थी। तो इस संधि के अंतर्गत देखिए क्या होता है कि जो सालसेट है, ठीक है, सालसेट जो है अंग्रेजों को दे दिया गया। ओके, इसकी पहली टर्म थी कि सालसेट जो है अंग्रेजों को दे दिया जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ रघुनाथ राव का जो पक्ष अंग्रेज लेते थे उनको बंद करना होगा। साथ ही साथ हम देखते हैं कि रघुनाथ राव का पक्ष और महादजी सिंधिया क्या करेंगे, मध्यस्थता करेंगे। कौन? सिंधिया। ठीक है, जो अंग्रेज एवं पेशवा के मध्य जो संधि हुई है, ट्रेडी हुई है, उसकी मध्यस्थता कौन करने वाले हैं, सिंधिया करने वाले हैं। तो लगभग हम देखते हैं कि 20 इयर्स तक यह जो संधि है वो चलती ही जाएंगी। लेकिन बाद में माने 1803 में द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है। तो इसके क्या कारण है? तो इसके कारण हम देखते हैं कि सबसे पहला महादजी सिंधिया का मृत्यु 1794 में हो जाता है। उसके बाद सेवनटीन 1795 में माधवराव द्वितीय मतलब विष लेके आत्महत्या कर लेते हैं, ठीक है। तुकोजी होलकर 1799 में इनकी भी मृत्यु हो जाती है और 1800 में नाना फडणवीस जो है उनकी भी मृत्यु हो जाती है। और ये सभी लोग जो है एकता में बिलीव करते थे, इसीलिए प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो है मराठा अच्छे से लड़ पाए थे। इसी बीच हम देखते हैं कि रघुनाथ राव जो है उनके एक पुत्र थे जिनका नाम क्या है, बाजीराव द्वितीय, ठीक है। तो रघुनाथ राव का कहना था कि मैं, मुझे तो कुछ नहीं चाहिए आपसे, लेकिन ये जो मराठा मंडल है, मराठा ये है, उसमें मेरे पुत्र को क्या मिल जाए, कोई ना कोई पद मिल जाए। इसके परिणाम स्वरूप हम देखते हैं कि बाजीराव द्वितीय जो है उनको 1795 में जो है पेशवा बना दिया जाता है। ओके, तो इस समय पे देखिए यह जो सभी कर्तव्यवान व्यक्ति थे जिनके कारण मराठा शक्ति को और ज़्यादा मजबूती मिली, इन सभी की मृत्यु हो जाती है। और इसके परिणाम स्वरूप जब बाजीराव सेकंड शासक बनते हैं, इस समय पे दो मेन रहते हैं, पहले तो है दौलतराव सिंधिया, ओके, और सेकंड है विठूजी होलकर। तो इन दोनों के आपसी संघर्ष क्यों होते थे कि पेशवा के सबसे ज़्यादा करीब कौन है, ओके। इसी में हम देखते हैं विठूजी होलकर और उनके सॉरी जसवंत होलकर और विठूजी होलकर जो है यह दो भाई रहते हैं और इसमें ये दोनों जो है दक्षिण के प्रदेश जो है धीरे धीरे कैप्चर करना शुरू दे, कर देते हैं और अंततः उत्तर भारत पे भी नजर करते हैं, ठीक है। होलकर में जो मालवा का संघर्ष, सिंधिया और होलकर में मालवा में आपसी उत्तर भारत में जो है उनका संघर्ष चलता है और इस संघर्ष का परिणाम स्वरूप विठूजी होलकर जो है इनके वध कर दिया जाता है, ठीक है। हाँ, ओके। विठूजी होलकर के वध के कारण जो है जसवंत होलकर बहुत ज़्यादा बदले के आग में आ जाते हैं और वह सीधा पूना दरबार जो है पेशवाओं पर आक्रमण कर देते हैं। तो 25 अक्टूबर 1802 को जो है पूना के निकट एक युद्ध होता है जिसमें पेशवा और सिंधिया, ठीक है, इनके विरुद्ध अभी कौन लड़ रहा है, तो होलकर लड़ रहा है, ठीक है। होलकर विरुद्ध सिंधिया वर्सेस मतलब ये दोनों साथ रहेंगे, पेशवा और सिंधिया संयुक्त रूप से लड़ते हैं और किसके अगेंस्ट, होलकर के अगेंस्ट, ठीक है। इसलिए ये जो पेशवा है वो बेसिन भाग जाते हैं, ठीक है। कहाँ भाग के वो जाते हैं, बेसिन। यही हम देखते हैं कि 31 ऑफ दिसंबर दिसंबर 1802 में जो है बेसिन की संधि हो जाती है। तो 1802 से आपको क्या याद आता है, तो इस टाइम पे गवर्नर जो रहेगा वेलस्ली रहते हैं। और वेलस्ली इतिहास में क्यों फेमस हुए, तो उनकी जो सहायक संधि है उस कारण से वह फेमस है, ठीक है। तो इसका अर्थ क्या होता है, 1802 में जो है बाजीराव सेकंड जो है वो क्या कर लेते हैं, बेसिन की संधि को स्वीकार कर लेते हैं और बेसिन की संधि स्वीकार करने के कारण एक स्वर एक तरह से हम देखते हैं कि सहायक संधि का स्वीकार कर लिया, तो अंग्रेजों की सुरक्षा देने का आश्वासन कर दिया, ठीक है। देखिए पेशवा बाजीराव जो है इस टाइम पे होलकर जो है पूना को कैप्चर कर लेते हैं, इसी वजह से ये भागकर बेसिन की संधि करते हैं और बेसिन के संधि से अंग्रेज कहते हैं कि हम आपकी क्या करेंगे, सहायता करेंगे, इसके सहायता के बदले आप हमें क्या देंगे, तो ये जो कृष्णा, तुंगभद्रा, तापी, नर्मदा, रायचूर, दोआब का जो क्षेत्र है, इन क्षेत्रों को 26 लाख रुपए वार्षिक आय अंग्रेजों को सौंप दिया, ठीक है। इतना समृद्ध प्रदेश देखिए उनको सौंप दिया। साथ ही साथ सूरत कंपनी को दे दिया गया, ओके। कोई भी जो यूरोपियन है अंग्रेज के अलावा उनसे मित्रता नहीं की जाएंगी। साथ ही साथ अगर निज़ाम एवं जो गायकवाड़ है इनके मध्य अगर कोई भी आ, मतलब ये होता है, संघर्ष होता है, तो उसको आ, सेटल करने का कार्य जो है अंग्रेज करेंगे, ठीक है। तो ये सभी संधि मान लिया जाता है। तो ये बेसिन की संधि कब हुई थी, 1802 में हुई थी। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, पेशवा की जो स्वतंत्रता है और स्वतंत्रता ही नहीं तो इसके जो इनकम के सोर्सेस है वे भी एक प्रकार से काट दिए जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। इससे पेशवा जो है क्या होता है, एक प्रकार से स्तब्ध हो जाता है, ठीक है। लेकिन इसके बाद पेशवा जो है सीधा आक्रमण कर देगा किस पर, अंग्रेजों पे, ठीक है। तो इसी का परिणाम स्वरूप द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है स्टार्ट हो जाता है, कब से, 1803 से लेके 5 तक, जिसमें हम देखते हैं कि सभी हेडक्वार्टर से अलग-अलग संधि की जाती है। जिसमें हम देखते हैं कि देवगांव की संधि ये कब हुई थी, 17 दिसंबर 1803 को जो है यह संधि हुई। यह संधि किसके साथ हुई अगर पूछा जाए तो नागपुर के भोसलाओं के साथ और साथ ही साथ अंग्रेजी कंपनी ने की थी, ठीक है। तो ये याद रख लेना। सेकेंडली है इसमें कि सुरजी अंजन गांव की संधि, तो सुरजी अंजन गांव की जो संधि है वह भी 30 सितंबर 1803 में हुई थी और यह किसके साथ हुई थी, तो सिंधिया, ठीक है, सिंधिया और अंग्रेजों ने की थी, ओके। तो ये दोनों संधि किसका पार्ट है, सेकंड आंग्ल मराठा युद्ध का पार्ट है। चलिए, पहला आंग्ल युद्ध का कारण रघुनाथ राव ठहरे, दूसरे आंग्ल मराठा युद्ध का कारण जो है आ, किस प्रकार से हम देखते हैं कि मराठा शक्ति जिसमें आपस के ही झगड़े से द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध स्टार्ट होता है, उसी प्रकार से तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से लेके 1818 तक है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि पहला कारण इस टाइम पे जो है गवर्नर कौन रहता है, इस वर्ष गवर्नर गवर्नर जनरल जो रहता है हेस्टिंग्स रहते हैं, ठीक है।
लॉर्ड हेस्टिंग्स है ये, ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग्स नहीं, यह होते हैं लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है। तो लॉर्ड हेस्टिंग्स पिंडारियों के दमन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो इस टाइम पे जो है पिंडारी क्या करते थे, एक प्रकार से यह लूट करते थे। मान लो अगर कहीं युद्ध हो जाए उसके बाद वहाँ लूट कर दी जाती थी वो सभी इससे। लेकिन पिंडारियों का एक खासियत थी कि वह जो है मराठों से बहुत ज़्यादा मतलब एकनिष्ठता रखते थे, हेल्प करते थे, ठीक है। तो इस टाइम पे बाजीराव सेकंड यह पेशवा थे, ठीक है। तो इस टाइम पे लॉर्ड हेस्टिंग्स चाहते थे कि पिंडारियों का दमन हो जाए, ये तो पहला कारण, ठीक है, क्योंकि ये मराठा से जो पिंडारी थे एकनिष्ठ थे, इसलिए इनका खात्मा करना मतलब गलत हो जाता, ठीक है। तो ये पहला कारण हो जाता है। सेकेंडली हम देखते हैं कि गायकवाड़ जो है, गायकवाड़, ठीक है, बड़ौदा के गायकवाड़, ओके। तो गायकवाड़ और जो पेशवा है इनके मध्यस्थ कुछ फाइनेंशियल इशू चल रहा था, उसको सेटल करने के लिए गायकवाड़ जो है गंगाधर शास्त्री को भेजते हैं। लेकिन पेशवा का जो प्रतिनिधि होता है, ठीक है, इनके सहायक जो होते हैं वे क्या कर देते हैं, गंगाराम शास्त्री का वध कर देते हैं, ठीक है। तो आ, पहली बात तो यह रीज़न था। और सेकेंडली हम देखते हैं कि जिसने पेशवा के तरफ से त्र्यंबक जो होते हैं जिन्होंने हत्या की थी उसको अंग्रेज कहते हैं कि हमें सौंप दो, तो ये एक प्रकार से उनकी गरिमा को ठेस पहुंचाने जैसा कार्य हो गया था। इसीलिए बाजीराव सेकंड क्या करता है, इनके जो हेडक्वार्टर्स है फॉर एग्जाम्पल भोसला जो नागपुर के थे, सिंधिया जो हम देखते हैं इंदौर के होड़कर है, ठीक है। तो इन सभी से क्या करते हैं, युद्ध करने के लिए ये इनकी तैयारी आपस में चल रही थी, ओके। आ, साथ ही में जब सिंधिया से वार्ता पेशवा की चलती है तो इसकी गुप्तता की जानकारी जो है अंग्रेज़ों को हो जाती है। इसके परिणाम स्वरूप युद्ध स्टार्ट होने से पहले ही 5 नवंबर 1817 को ग्वालियर की संधि जो है सिंधिया से कर ली जाती है, ठीक है। तो ये तो इसके बाद युद्ध स्टार्ट हो जाता है और युद्ध जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध है किरकी नामक स्थान पर पेशवा आक्रमण कर देता है। किरकी नामक स्थान से यह हार जाता है। फिर वह गोरेगांव जाता है, गोरेगांव में फिर से आक्रमण होता है और पेशवा जो है इसको जॉन वेलकम के सामने आत्मसमर्थन समर्पण कर देना कर देता है और 1818 में जो है यह युद्ध की समाप्ति होती है। जॉन वेलकम के सामने आत्मसमर्पण कर दिया जाता है। साथ ही साथ यह जो पेशवा पद है, पद को ही समाप्त कर दी, दिया जाता है। आठ लाख रुपए वार्षिक पेंशन कानपुर के बिठूर में भेज दिया जाता है और वहीं पे हम देखते हैं कि सातारा को एक छोटा राज्य बना दिया जाता है और शिवाजी के वंशज प्रताप सिंह को इस पर बिठा दिया जाता है। तो इस प्रकार को इस प्रकार से।
पेशवा को समाप्त करने के लिए और इनका राज्य अपने अंडर लेने के लिए तीन आंग्ल मराठा युद्ध अंग्रेजों को लड़ने पड़ा और साथ ही साथ मराठाओं ने 1803 में सहायक संधि स्वीकार की और 1818 में जो है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध की समाप्ति होते हुए देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से आंग्ल मराठा युद्ध हमने आज समाप्त कर चुके हैं। कल जो है सिखों के ऊपर बढ़ेंगे और सिख किस प्रकार से सिख राज्य का उदय हुआ, गुरु के बारे में पढ़ेंगे। सभी टॉपिक जो महत्वपूर्ण है वो कल के सेशन में हम स्टार्ट करेंगे।